हेलो फूड स्टॉप व्यूअर्स, आज ये पराठा बहुत ही यम्मी बनने वाला है। आपको पता है किस चीज़ का बना हुआ है? नहीं पता ना? वीडियो पूरी देखिएगा और बताइएगा कि आपको ये पराठा कैसा लगा और वो भी स्टफिंग वाला पराठा, लेयर वाला, बहुत ही मज़ेदार, खूब सारी स्टफिंग से भरा हुआ। एक बाइट तोड़कर दिखाती हूँ, आपको सच में मज़ा आ जाएगा। वीडियो में ही आपको लगेगा कि बस अभी निकले और खा ले। तो बनाना कैसे है, वीडियो को देखें और फटाफट बनाकर जल्दी से खाएं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने क्या लिया है, एक पापड़। जी हाँ, एक पापड़ लिया है। जो भी पापड़ आप घर में अपने खाते हैं वो ले लीजिए और उसको गैस पर भून लीजिए या तल लीजिए। भूनना ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि ऑयल जो है कम हो जाएगा। तो हम इसको भून रहे हैं और स्लो गैस पर भूनें, लो मीडियम पर भूनें, चाहे तेज़ पर भूनें, पर जलाना नहीं है। पापड़ भूनना भी ना एक कला है। अच्छा सा भूनिएगा, बढ़िया सा, जलाइएगा मत। ये देखिए मैंने तो भून लिया है, ठंडा भी हो गया है और इसको मैं एकदम क्रश कर कर बढ़िया सा इसका चूरा बना लूँगी। आटे की तरह हमने इसको पीसना नहीं है और ना ही आप मिक्सी में इसको करना, हाथ से ही करना, बहुत ही आराम से हो जाएगा। तो ये देखिए बढ़िया सा चूरा बन गया है। और अब हम क्या करेंगे, ये है आलू की स्टफिंग, जो आलू की रोटी हम बनाते हैं वो वाले आलू। इसमें मैंने प्याज, अदरक, लाल मिर्ची और कसूरी मेथी और अजवाइन डाली है, बस ज़्यादा कुछ नहीं। कसूरी मेथी थोड़ी मैं ऊपर से और डाल रही हूँ क्योंकि पापड़ वाले पराठे में कसूरी मेथी का बहुत बढ़िया स्वाद आता है। ये आलू भी ऑप्शनल है बिल्कुल, पर इसके साथ अगर आप बनाएंगे ना आपका पराठा बहुत ही यम्मी बनेगा। और आलू आपको ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ एक चम्मच ही डालना है एक पूरे पापड़ में। तो अच्छे से मैंने स्टफिंग को तैयार कर लिया है और इसको साइड में रखते हुए, और अब मैं आपको आटा दिखाती हूँ। आटा मैंने पहले से ही लगा के रख लिया था क्योंकि आटा ज़्यादातर सबको गूंदना आता है तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। और आटा बिल्कुल नरम लगाना है, बढ़िया सा, जिसके साथ कि आपका पराठा अच्छा सॉफ्ट बने। तो ये मैंने जितनी चपाती के लिए हम आटा लेते हैं उससे ज़रा सा ज़्यादा लिया है। तो इसको मैं बेल लूँगी। सूखा आटा लगा लिया था और अब मैं इसको बेल रही हूँ। थोड़ा सा बड़ा बेलूँगी और बेलने के बाद, क्योंकि मैं लेयर वाला पराठा बना रही हूँ तो इसलिए मेरे को थोड़ा सा पहले बड़ा बेलना है। एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है, आप चाहें देसी घी डाल लीजिए, और ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे सूखा आटा। जी हाँ, सूखा आटा ज़रूर डालिएगा क्योंकि इससे क्या होता है, जो लेयर हैं वो खुलकर निकलते हैं, चिपकते नहीं हैं और बढ़िया से बन जाते हैं। इस तरीके से सारे को फोल्ड करते हुए हमने इसकी एक लोई बनानी है। इसके ऊपर फिर से ज़रा सा हम सूखा आटा स्प्रिंकल करेंगे ताकि हमारे लेयर्स बहुत बढ़िया आएँ। तो अब हमने दोबारा से इसको आटे में कर लिया है सूखे आटे में और ज़रा सा बेलेंगे, बहुत बड़ा नहीं बेलना, हल्का सा बेलना है। और ये देखिए लेयर्स देख रहे हैं आप, आपको अभी से ही दिख रहे हैं, तो बनने के बाद क्या होगा। <laughs> तो एक चम्मच मैंने इसमें तेल और डाला है, चाहे देसी घी डालिए, और खूब सारी स्टफिंग, यानी कि जितनी बनाई थी मैंने सारी डाल दी एक ही एक ही पराठे में, ताकि जब आप खाएं ना तो आपको मज़ा आ जाए, एक पराठे में ही कहें बस हो गया। तो ये मैंने बना लिया है और अब इसको दोबारा से इसमें लपेट कर सूखे आटे में बेलेंगे, बहुत ही हल्के हाथ से, बिल्कुल दबा कर नहीं करना, नहीं तो आपकी जो लेयर्स है ना वो ख़राब हो जाएंगी। स्टफिंग बाहर निकलेगी नहीं निकलेगी वो तो नहीं पता, पर लेयर्स नहीं ख़राब होनी चाहिए। और लेयर वाला पराठा बनाने से क्या होता है, जो आपकी स्टफिंग है बिल्कुल कोने कोने तक फैल कर जाती है। तो अब मैं क्या करूँगी, तवे पर मैंने paratha डाल दिया है, हल्का सा रिफाइंड ऑयल डालूँगी साइड्स में और दो तीन बूंद मैंने उसके ऊपर भी डाला है। एक मिनट के बाद मैं इसको पलट लूँगी। तो देखिए ऊपर कितना अच्छा सा थोड़ा थोड़ा कलर आने लग गया है। इसको दोबारा पलट लिया और paratha देखिए, रंग देखिए कितना बढ़िया सिक रहा है paratha. इसके ऊपर मैंने लगाया है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और अब मैं इसको पलट लूँगी और दूसरी तरफ भी थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लूँगी। ऑयल लगाने के बाद अच्छी तरीके से एक मिनट और लगाऊंगी ताकि ये दोनों तरफ से बढ़िया सा क्रिस्पी सा सिक जाए। तो ये देखिए paratha हमारा एकदम फूल कर ऊपर हो गया है। तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अंदर की स्टफिंग कैसी रहेगी। तो ये देखिए बढ़िया सा हो गया। अब हम क्या करते हैं, इसको एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। इसको मैंने एक प्लेट पर निकाल लिया है और paratha एकदम बढ़िया सा तैयार हो गया है। बस आपको क्या करना है, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको न्यू नोटिफिकेशंस जल्दी जल्दी मिल जाए। और कमेंट में बताइएगा papad ka paratha कैसा लगा।